Hi guys, welcome you all once again to our channel FunTechni. Guys, आज की इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे कि अगर आपको लार्ज कैप स्टॉक को स्कैन करना है या फिर सिर्फ मिड कैप स्टॉक को स्कैन करना है या फिर सिर्फ और सिर्फ small cap stocks को ही स्कैन करना है, आपका scanning आउटपुट या फिर रिजल्ट जो कुछ भी है, लेकिन आप चाहते हो कि वही स्टॉक आए जो मैं सिलेक्ट करूंगा, मिड कैप हो या फिर small cap हो या फिर लार्ज कैप हो। तो आज हम इस वीडियो में इसको किस तरीके से स्कैन करेंगे ये देखेंगे। छोटा वीडियो होने वाला है बट काफी हेल्पफुल है। या फिर अगर आप चाहते हो कि आपने small cap ले लिया है तो मिड कैप स्टॉक को ही ट्रेड करें, या फिर मिड कैप ले लिया है, लार्ज कैप ले लिया है, कुछ small cap ही स्टॉक ऐड करना चाहते हो तो आप ये कर सकते हो। आपका स्कैनर के नीचे अभी जो कंडीशन मैं बताऊंगा आपको वो सिंपली लिख लेना है। मैं कोई भी अलग queries टेक्निकली यहाँ पे नहीं ऐड करूंगा, simply small cap, mid cap and large cap के लिए क्या पैरामीटर्स होना चाहिए वो मैं बताऊंगा। देखो यहाँ पे अगर हम देखते हैं, यहाँ पे कैश है, बैंक निफ्टी है, ईटीएफ है, फ्यूचर्स है, गोल्ड ईटीएफ है, मिड कैप 50 या फिर निफ्टी 100, निफ्टी 200 या फिर निफ्टी 500 या फिर निफ्टी 50 है। तो ये तो ऑलरेडी है, लेकिन उनमें से भी कई लार्ज कैप स्टॉक होंगे। जैसे कि यहाँ पे मिड है तो मिड कैप 50, यहाँ पे मिड कैप 50 में, लेकिन बहुत सारा स्टॉक ऐसा भी है मिड कैप में बिलोंग करते हैं लेकिन यहाँ पे है नहीं। सेम लार्ज कैप में भी बहुत सारा स्टॉक है, निफ्टी 50 में नहीं है। ओके, तो वो सारे स्टॉक को कैसे स्कैन करना है अभी दिखाता हूँ। देखो सबसे पहले एक ही कंडीशन आपको डालना है। यहाँ पे क्या करना है, फर्स्ट अगर आपको लार्ज कैप स्टॉक को ही स्कैन करना है, लार्ज कैप का मार्केट कैपिटलाइजेशन हमेशा 20,000 करोड़ से ज्यादा होगा। ओके, तो 20,000 करोड़ के लिए यहाँ पे सिंपली मार्केट कैप, ये वाला market cap should be greater than 2000 लिख दीजिए, क्योंकि ये करोड़ में ही होगा। तो अगर मैं यहाँ पे रन करता हूँ, आप देखोगे small cap, mid cap and large cap stock. मैं नेक्स्ट में आपको ये स्कैनर भी शेयर कर दूंगा ताकि अगर आप स्कैनर को सेव करना चाहते हो उसको सेव कर सकते हो। तो हम अभी इसी नाम पे अभी सेव कर रहे हैं, फिलहाल के लिए मैं प्राइवेट रख रहा हूँ, फ्यूचर में नेक्स्ट टाइम इसको अप कर दूंगा। देखो किसी ना किसी स्टॉक तो आइदर small cap में आएगा या फिर लार्ज कैप में आएगा या फिर मिड कैप में आएगा। तो यहाँ पे अभी सारे स्टॉक आएंगे क्योंकि हमने 2000 करोड़, यहाँ पे 20,000 करोड़ लिखना है। ओके, my mistake, क्योंकि हमने 20,000 करोड़ लिख दिया है। अभी देखो टोटल इतना ही स्टॉक है, 272 स्टॉक है जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन अभी 20,000 करोड़ से। तो this is a large cap stock. ठीक है, अगर आपका मार्केट कैपिटलाइजेशन लेस देन 20,000 करोड़ है, ठीक है, अगर लेस देन 20,000 करोड़ है और greater than ten thousand crore तो ये आपका आ जाएगा मिड कैप में। ठीक है, ये वैल्यू आपको हमेशा याद रखना। मैं अभी इसको ओपन करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो मणप्पुरम, इक्लर्स, एमसीएक्स कैम, ये सारे जो होता है ना ये मिड कैप्स होता है। अगर मैं इसको ओपन भी करूंगा, ये चार्ट इसका नया आ गया है। ओके, आप इसको नया चार्ट भी खोल सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। You can see the new chart. Okay, ये कुछ इंडिकेटर से ऑटोमेटिकली आता है। इस तरीके से इसको आप देख सकते हो। ये ईयरली है, आप इसको पाँच मिनट टाइम फ्रेम में भी देख सकते हो। कलर वगैरह सारे आप चेंज कर सकते हो। जनरली इसका चार्ट तो मैं रेफर नहीं करता हूँ, लेकिन अगर आप चाहते हो आप यहाँ पे you know कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि इसमें और भी आप जानना चाहते हो, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। यहाँ पे कस्टम इंडिकेटर भी आप बना सकते हो आप। ठीक है, तो हमारा टॉपिक क्या था ये, मैं एक बार इस शीट को डाउनलोड कर लेता हूँ। देखो डाउनलोड हो गया और यहाँ पे शीट भी हमें you know दिख गया। तो अभी अगर आप देखोगे सारे स्टॉक में मिड कैप लिखा गया है। ठीक है, इसी तरीके से आप इसको स्कैन कर सकते हो। ओके, और अगर हमें small cap चाहिए तो market cap less than ten thousand crore. ठीक है, देखो सौ के नीचे वाला भी small cap में आएगा, लेकिन आप मिनिमम सौ के ऊपर वाला एटलीस्ट ट्रेड करो, उसके नीचे वाला तो पता नहीं उसमें क्या होगा। ओके, ये मैं तीनों अभी ऑन कर देता हूँ। अभी देखो सारे स्टॉक यहाँ पे आ जाएंगे। small cap दस हजार से नीचे सारे small cap ही होंगे, लेकिन आप यहाँ पे सिंपली सौ के ऊपर वाला ही रखो, यानी कि सौ करोड़ से ज्यादा का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन जिसका ज्यादा है वही स्टॉक को ही कंसिडर करना। अभी अगर किसी स्कैनर पे आप यूज करना चाहते हो, सिंपली ये स्कैनर ओपन कीजिए। ये पूरा कॉपी नहीं करना, पूरा कॉपी करोगे तो पूरा आ जाएगा ना। आपको सिंपली एक कॉपी करना है और आपका स्कैनर पे ड्रॉप करना है। इसे ज्यादा सिंपल एज that. Okay, तो आशा करता हूँ आपको ये कंटेंट अच्छा लगा होगा। अगर आप में से किसी ने भी स्विंग ट्रेडिंग सीखना चाहता है, स्विंग पिकिंग में एक्सपर्ट बनना चाहता है, मैं एक प्रोग्राम लेके आ रहा हूँ दिसंबर दो से। ओके, जो कि बहुत ही कॉम्प्रेहेंसिवली मैं बताने वाला हूँ कि स्विंग स्टॉक को एनालिसिस कैसे करना है, पिकिंग कैसे करना है, what is the right area to you know initiate our entry, psychology कैसे करना है, मनी मैनेजमेंट कैसे मेंटेन करना है, ये सारी चीजें मैं वहां पे बताऊंगा। कि ये वन मंथ का प्रोग्राम है, आप में से जो भी you know सीखना चाहता है नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, पूरा details देख सकता है। ठीक है, तो guys this it in this video, will meet soon, thank you.
Damn. Uh.